Hey guys, this is Pawan and you're watching StudySkillSuccess. Then guys, आज किस वीडियो में? मेरे पास आप सभी नीट एस्पिरेंट्स के लिए एक अर्जेंट अपडेट है. आज का अपडेट आपकी नीट की परिपरेशन को काफ़ी जादा बैतर जो है वो बना सकता है. अपडेट क्या है? इसकी चर्चा जो है वो आगे किस वीडियो में करेंगे. तो वीडियो को अन तक जरूर देखिएगा. काफी जादा इंपोर्टेंट जो है वो आज की वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है. उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया. ट्रिक्स, डेली मोटिवेशन और सो मैंने जो अधर इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन है वो हमारे द्वार अपलोड करती की जाती है. तो उसकी इंफोर्मेशन आप सभी को मिल सकेगी. फॉलो करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है या सिंपली आप इंस्टाग्राम पर सर्च कर सकते हैं. स्टेडी स्किल सक्सेस आपको आईडी मिल जाएगी. चलिए, अब हम बात करते हैं आज की अपनी इंफोर्मेशन पर. तो इंफोर्मेशन में आप सभी को बता दूँ कि अपने कोई भी कंपेटिटिव एक्जाम हो. उसकी परिप्रेशन के लिए एक परफेक्ट बुक का जो सेलेक्शन है वो काफी जादा इंपोर्टेंट माना जाता है. खासकर जब नीट जैसे एक्जामिनेशन की बात हो तो इनकी इंपोर्टेंस और भी ज़्यादा बढ़ जाती है. तो आज मैं आप सभी के लिए बाइलोजी, फिजिक्स और कमिस्ट्री की कुछ ऐसी बुक्स बताने वाला हूँ, जिनको रीट करके आप नीट 2020 में जो है एक परफेक्ट स्कोर कर सकते हैं. बुक्स कौन-कौन सी है, उसके बारे में बात करेंगे, और इंपोर्टेंट बुक्स जो कि आपके आने वाले टू मन्स की परिप्रेशन को काफ़ी ज़्यादा बैतर कर सकते हैं और इन टू मन्स को आप यूटलाइज भी कर सकते हैं. चलिए, शुरू करते हैं, पूरा का पूरा जो है वो आर्टिकल पढ़ते हैं, उसमें आपको पूरा सब्सक्राइज हो जाएगा. बोला गया है कि नीट की तियारी करने वाले शात्रों के लिए, जो ग्यार्मी और बार्मी क्लास की NCRT की किताबे हैं, वो पवित्तर ग्रंथ की तरह हैं. इन किताबों से बेसिक कोंसेप्ट को क्लीर करने में काफी जादा मदद मिल दी है, और नीट में ओल इंडिया टू रैंक लाने वाले और एम्स में पहली रैंक लाने वाले भाविक बंसल ने कहा था कि मेडिकल के शात्रों को NCRT को भगवत गीता समझना चाहिए, क्योंकि ये सभी सिलेबर्स का बेसिक है, NCRT के अलावा और भी किताबे नीट के शात्रों के लिए काफी सायक साबित होगी, आए फिजिक्स, कमिस्ट्य और बायो तीनों विशों की कुछ एहम किताबों के बारे में जानते हैं, सबसे पहले तो आपकी जो नीव रहती है वो रहती ह है आपकी NCRT, जब तक आपके basic concept clear नहीं होंगे, तब तक आप NEET का syllabus complete नहीं कर पाएंगे, तो सबसे पहले आपने basic concept clear कीजिए, यानि की NCRT को clear कीजिए, अगर आपकी NCRT clear है, तो माल लीजिए आपने नीट का 75% course है, वो complete कर लिया, अब आपको जरूरत है सिर्फ और की, तो कुछ books बताता हूँ, सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने physics की, तो physics के लिए सबसे important पहली है 11 और 12 क्लास की NCRT की physics, HC Verma की concept of physics, ठीक है, HC Verma की जो concept of physics है, उसकी, जो 11 और 12 क्लास की है, ठीक है, second आपकी रहती है DC Pandey की जो objective physics है, वो वाली, DC Pandey की जो objective physics की book आती है, वो थर्ड आपकी है Halide, Rasnick और Walker की fundamental of physics, Halide, Rasnick और Walker की fundamental of physics है, वो वाली, फोर्थ आपकी रहती है, परदीप की fundamental physics और उसके बाद रहती है, IEE, Irodova की problems in general physics, तो physics के लिए ये जो important books है, ये काफी ज़्यादा आप सभी के लिए important हो सकती है, आपनी इट की 2020 की examination को लेकर, थर्ड है आपका chemistry, तो chemistry के लिए सबसे पहली वो ही रहती है, NCRT की 11 और 12 क्लास की textbook रहेगी, उसके अलावा जो है वो ओपी टंडन की physical chemistry, second आपकी है class 11 और 11 के लिए ABC of chemistry, उसके बाद आपका जैडी ली की concise inorganic chemistry, उसके बाद है दिनेश chemistry guide, next आपकी inorganic के लिए week के जायसवा और आगे है organic के लिए MS चोहान और physical के लिए N अवस्ति की practice book, तो यह जो important books है वो chemistry के लिए काफी जादा important है, लाक्ष्ट अपना जो रहता है वो रहता है biology, तो biology के सबसे पहले है आपकी NCRT, 11 और 12 की textbook, उसके बाद ट्रोमेन के biology का volume 1 और volume 2, ठीक है, उसके बाद आपके दि G.R. बातला, G.R. बातला, publications की biology, ठीक है, यह जो important books है, वो है आपकी biology की books, ठीक है guys, और यह किताबे एहम क्यों है, इनका method क्यों है, उसके बारे में अगर बात करें, तो इन किताबों को पढ़कर, नीट के students NCRT के concept को अच्छी तरह से clear कर सकते हैं, exam में 180 questions पूछी जाते है आने पर समझने और बाकी स्वालों को हरन करने में मदद मिलेगी, नीट exam में multiple choice questions होते हैं, इन किताबों की तियारी करने के बाद students आराम से 3 गंटे में सवालों को हल कर सकते हैं, अब बात यह आती है कि यह books आपको मिलेगी कहा, अगर आपको यह books PDF format में चाहिए, ठीक है, त तो आप अपना telegram application डाउलोड कीजिए, उस पर search कीजिए study skill success, तो वहाँ पे एक channel मिलेगा, उस channel पर आपको लगबग यह जो books है वो मिल जाएगी, बाकी की जो books जो आपर available नहीं है, वो जल्द ही मैं आपको available करवा दूँगा, तो वहाँ से इन books के PDF आप ले सकते हैं, जिन books के PDF नहीं मिलते, तो वो आपको खुद ही purchase करनी पड़ेगी, ठीक है guys, यह जो important books है, वो काफी ज़्यादा मैतपून है, आपकी नीट exams की preparation के लिए, बाकी telegram channel पर practice steps, MBBS short notes, revision course और previous year के questions, और भी जितना भी नीट का study material होता है, वो हमारे द्वारा provide करवाया जाता है, तो इस share करिएगा, and अभी तक channel पर नए है और channel को subscribe नहीं किया, तो यार subscribe करके bell icon को press कर लिजे, क्योंकि ऐसी ही important videos आपको channel पर मिलती रहेगी, then guys, आज के लिए इतना ही, मिलते है next video में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.